स्लाम अलेकुम स्टुडेंट्स मैं सेदा मुमिन अबुखारी हाजर हूं आपके सामने चाप्टर नंबर 7 मिक्सचर्स की एक्सरसाइज के साथ तो आज हम जो है वह मिक्सचर की जो चाप्टर तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप लोग अपनी बुक्स को उपन करें पेश नंबर 93 और इस पर जो फूर्स क्वेस्चन है अस जो हर एक्सरसाइज में होता है फूर्स क्वेस्चन जो होता है वह तो MCQ उसका ही बात है गिवन होता है तो मैं स्टेट्मेंट रीट करूंग आप भी स्टेली कर लीजेगा और जो भी मैं आपको मार्क कर वाऊंगी आंसर उनको भी मार्क कर लीजेगा चाकि आप लोगों को बाद में कोई भी दिफिकल्टी ना फेज करनी पड़े तो मैं फर्स्ट जो होगी स्टेट्मेंट वो रीट करने जो आ रही हूं सेलेक्ट अब जो भी गिवन आपके पास उप्शन्स हैं इन में से आपने किसी भी एक चीज़ का आंसर जो है वो मार्क करना है जो के सबसे डिफरेंट है आइस वाटर स्टीम आइस वाटर स्टीम ये एक ही एक ही टाइप है बट डिफरेंट स्टेट आफ मैंटर इसमें यू तो वाटर ली हुए बट वह लीकुट की फॉर्म में तो उसका टेंप्रेचर इंक्रीस किया तो वह आइस बन गया तो यह तो यह तीन वह एक ही चीज़ इसमें बाकी बच्टिया सोडियम तो सोडियम एक क्या गया तो इसका आपका सी का जो ऑप्शन है वह करेक्ट आंसर है नेक्स जाते हैं ऑप्शन नमबर टूपे एक कंपाउंड के लिए आपने इंचालो स्टेट्मेंट को रीट करना है जो के गिवन दी गई है फिर जो करेक्ट आप्शन होगी आपने वह सिलेक्ट करनी है तो जो आप्शन डी है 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 और सब्स्टांड्स कंसिससिंग झैंट-टेिंग किност इन प्रंच से क्या जात है उनन को मेल्ट किया बंगत है घर अप जब आ जापनी मर्टरम में आ ज्याते है यह पर्र मिक्स अप किया जाता है तो स्टेट्में नमबर फ्री में रीट करने जा रही हूं विच वन अफ फॉल्मिंग इस नॉन मेटल अब आपने इन चारों उप्शन में से नॉन मेटल का बताना है तो जो फॉस्फोरस है वो नॉन मेटल है तो ऑप्शन इस दा करेक्ट आंसर फिर आपने स्टेट्में नमबर फिट में बताना है विच वन अफ फॉल्मिंग स्टेट्में इस वाउस अब आपने इन सब में से आपने चालों स्टेट्में बताना है कि कौन सी फॉस है तो ऑप्शन नमबर स्टेट्में जो आपकी जो स्टेट्मेंट है सी आपकी जो किस तरह से किया जाता है तो यह जो स्टेटमेंट है वह आपकी रॉंग है नेक्स्ट आ जाते हैं हम लोग सिक्स्टेटमेंट पर ओप सिंगे डियॉट लिकुट के वोट की फॉर्ममें होती है नेक्स आपने विच वोजड फॉम्ग इस मिक्स्चर अब आपने वतना है कि इन चारों से मिक्स्टर कौन सा है तो option A जो है आपका मिक्स्टर कहलाता है क्योंकि एर जो होती है उसमें डिफरेंट एलमेंस होते हैं इंक्लूड होते हैं नेक्स आते हैं which one of the following is a homogeneous mixture अब आपने homogeneous mixtures का बताना है कि homogeneous mixtures कौन कौन से हैं तो option B जो है आपकी steel की homogeneous mixture कहलाती है नेक्स आते हैं which one of the following is a solution अब आपने option 9 में जो है statement 9 में वो बताना है कि आपने solution इन 4 option में से solution किसे कहते हैं तो option D है brass की वो आपका correct answer है नेक्स आते है बरास जो होती है वो zinc और copper को मिलाकर alloy की form में बनाई जाती है नेक्स है आपकी last technique use for separation of colored components of their substances जो colored components को किस तरह से किया जाता है तो chromatography आपकी technique है जो कि use होती है इसके लिए तो option B आपका correct answer है तो यह answer जो है वो आपके chapter number 7 जो कि मिच्छिस के नाम से उसके correct options है MCQs के तो अब जो है वो हम question number 2 जो कि short answers के बारे में अब हम उसको जो है वो complete करने जा रही है तो सबसे पहले आप आजें first short question page number 93 define a solute आप जें solute का बताना है कि solute किसे कहते हैं तो यह इसके लिए आप जोग आजें page number 83 पे आएंगे आप लो यह 7.1.3 solutions का जो topic है इसमें आपका लिखा हुआ है solute और solvent के बाले में जो के दो main components होते हैं किसी भी mixture या solution के तो solute के आप underline कर लीजए the solute is a substance that dissolves आप यहां से शुरू करेंगे the solute is a यहां से शुरू करेंगे next मैं आपको बता देती हूँ the solute is a substance that dissolves in a binary solution solute is that component of the solution which is present in smaller quantity कोई भी mixture में solution में जो smaller quantity में जो भी element add-on किया जाएगा उसे solute कहा जाएगा next आते है exercise में question number 2 की तरफ give 5 examples of heterogeneous mixtures तो यह आप लोगा आज जी के बेजने number 81 पर with the help of the drawing or picturization उन्होंने आपको examples बताई हुए है first आपकी दी हुए है salad की example दी हुए है फिर आपकी sandwiches की pizza की sugar को sand मिक्स कर दें तो वह भी heterogeneous solution क्योंके और धी मिक्सबिन लीन ही होती हैो यह पर ecreates lab जी होती है क्योंकि दी को लहांते है तो यह यह थारोक पार्यव क्योंकर देवर इंदर और is work नहीं होते हैं तो यह 5 examples इंद में कोई आप लिख देंगे नेक्स आते है पेज नमबर 94 पर कॉर्शन नमबर फूर गेफ फाइव एक्जामपल्स ऑफ होमोजीनियस मिक्सचर बहुत सारी एक्जामपल्स आपके पास बर्जु फुक में दी गई हैं आप लोग यह लिखेंगे तो यह जादा मेहतर है तो इसके लिए आप लोग आ जाए पेज नमबर 82 पर होमोजीनियस मिक्सचर इसमें से नीचे आपको पिक्चर भी दी हुए है इसमें से कोई भी फाइव पांच चीजों के नाम आप लिख लेंगे तो यह आपका अंसर कंप्लीट हो जाएगा नेक्स आता है गिफ त्री एक्जामपल्स ऑफ आलोई आपने अ है अलोई का तो एलोई आर दा हुमोजीनियस मिक्स्चर मिक्सचर ओफ सम डाऊ भी दो मैटर्स को मेल्ट करके जब एक दूस्तिक हैं मिक्सचाप कर वायजागा तो वह बन जाएगा अब इसके आपने फाइव लाइभ दू तो आप पिक्जामपल्स ने हैं तो आप सिज द आप लोग स्टील की दे सकते हैं उसके इलावा आएर न की भी दे सकते हैं तो यह जो अपलय की दे के यह वंब वन देखे हो मोजींएस हॉर हैoni नियान कित ने का इताना था थ q passou स्टर गीवन यह लिए अपने ठीड मे EVERYिग पे तो मैं होमोगीनियस फिक्सरी की मैं आपको अंडराइन कर वार रही हूं लाइन को अंडराइन करने इसके लिए हेट्रोजीनियस स्लूशन पेज नमबर 81 पे आप लोगाएंगे लाइन नबर 1 आमिक्स्टर फूस कंपोजिशन यहां से स्टार्ट करेंगे हेट्रोजीनिय स्लूशन का पाराग्राफ फिर्स लाइन अमिक्स्टर अमिक्स्टर फूस कंपोजिशन फूस कंपोजिशन यहां से आप लोग स्टार्ट करेंगे मिक्स्टर फूस कंपोजिशन फूस कंपोजिशन और प्रॉइच जो मैंने आपको देफिनिशन माख करवाइन हैंदिग यह लिखिएंगे नेक्स ओज आज फूस्तार्ट फूस क्तूस कंपोजिशन नवर्यस हां स्टार्ट मुठ्स है और यह दिफरेंस आपका एक बन जाएगा नेक्स आते हैं확र क्रिस्तिलाइजेशन पे और क्रॉमेटो ग्राफी को आपने क्या बताना है तो क्रिस्तिलाइजेशन में जब होग कैसी कि अब gaud होता है उसमें आप लोग कुछ material add कर देते हैं कुछ water drops add कर देते हैं तो वो क्या कर देते हैं आपके solvent में crystallization हो जाती है जब जो solute होता है वो आप जब add करते हैं तो वो आपस में क्या होते हैं वो solvent में dissolved नहीं होते हैं ऐसे solutions जो के solute में dissolved नहीं होते हैं और उसके crystals होते हैं वापस में present रहते हैं वो तो उसे कहते हैं हम लोग crystallization तो अब crystallization जो है इसकी मैं आपको mark करवा देती हूं इसके लिए आप लोगा जो पेश नंबर 88 पे जो distillation का concept है paragraph है जिसकी पे activity 7.7 भी है इसके नीचे आप लोग देखेंगे तो sublimation का भी दिया गया है और crystallization का भी दिया गया है तो मैं crystallization की definition mark करवा हूं इस process the solvent is made to evaporate by heating slowly and the dissolved solid is crystal out वही कि इस process पर crystallization में क्या होते है solute जो add करते हैं उसके crystals बन रहे होते हैं और जो solute उता है वह evaporate हो रहा होता है तो यह आप लोग जो line क्रिस्टलाइजेशन की underline कर लें और next page number 89 पे आएंगे तो chromatography का आपको बताया गया है first line से ही आप लोग underline कर लें chromatography is a technique used for यहां सब्लुक स्टार्ट करेंगे chromatography is a technique used for यहां से आप लोग स्टार्ट करेंगे मैं आगे आपको mark करवा रही हूं chromatography is a technique used for separation of colored components of a mixture in this method different solutes are dissolved in the same solvent as components of the mixture यहां तक आपकी जोगी chromatography की definition हो गई next आप आते compound and mixture पे तो compound and mixture यह जो table हमने डिसकस किया था last video में table है पेज नमबर 90 पे पेज नमबर 90 पे जो फर्स आपका difference between a mixture and a compound का जो परा table given है इसको आप write down कर लेंगे page नमबर 90 पे जो आपका यह table given है इस table को आप लोग write down कर लेंगे as it is note कर लेंगे तो यह आपका जो जाएगा question number 3 का answer हो जाएगा next आते है question number 4 पे solute or solvent का difference बताने आपने solute की तो मैंने पहले आपको definition mark करवा दी थी और उसके बिलकुल नीचे page number 83 पे solute के बिलकुल नीचे solvent भी given है इसकी भी definition आप लोग mark कर लें तो यहां तक जो है हमने अपनी जो chapter number 7 की थी तो इसके रहावर जो हम next video में इंचाला ताला chapter number 8 जो है उसके बारे में हम लोग बात कर लेंगे energy के बारे में energy types of energies के बारे में हम बात करेंगे इस chapter के about कुछ भी अगर confusion हो तो आपके comment box में मुझे जरूर पूछेगा अगर किसी भी topic में जो है वह मैं जादा अच्छी तरह आपको deliver नहीं कर सकी और आपको समझ नहीं लगी तो आप लोग उस topic का नाम भी मुझे comment box में कर सकते हैं मैं again इंशाला वह topic जो है वह आपको deliver करने अच्छी तरह deliver करने की कि आपको समझ आजे कोशिश करूंगी तब तक के लिए video ज़रूर देखिएगा और comment भी ज़रूर कीजिए कि आगे video अच्छी लगी हो तो तब तक के लिए अच्छी एला झाफ़ अच्छी अच्छी वग जब देखिएगे